है cœur फ्रस्वारा है तो बेसिक्ली आज जो बात करने वाले हैं वह बात करने वाले अपने डेली लीट कॉपोट चैलंज की और यहां डेली बीट कोट चैलंज तो आज का जो चैलेंज है जैसे कि आप स्कीन पर देख रहे हो आज का चैलेंज का नाम है फ्रॉंग जम्प तो फ्रॉंग जम्प कैसे हमारा हो रहा है फ्रॉंग जम्प का हम समझते हैं एक फ्रॉंग है ठीक है वो रिवर पर है और डिवाइड कर हुआ है उसने पात को और आपको फ्रॉप को लैंड करवाना है लास स्टोन पे लेकिन हमें कुछ गई गई हैं और वह कैसे हैं क्या है वह हम देखते हैं और थोड़ा सा को समझते हैं कि आखिर में करना कैसे ठीक है तो आईये चलिए बोर्ड पे चलते हैं और जो है देखता है इसे थोड़ सा तो यह फ्रॉग जंप में क्या हो रहा है फ्रॉग जंप में इस लाइक कि हमें क्या दिया गया है हमें एक एरे दिया गया है एरे जिए वन जीरो वन थिडी 5 6 8 12 and then 70 लेकिन इसी के साथ उन्होंने कुछ facts भी दे दिये हैं और facts क्या क्या दिया है पहले हम facts की बात कर लेते हैं जो conditions है जो हमें करनी ही करनी है करना ही पड़ेगा तो आपको करना ही पड़ेगा तो लाइक पहली condition उन्होंने जो दी है वह हमें दी है कि first stone जो है कि always on zero ठीक है पहला स्टोन हमेशा जीरो पोजिशन पर है और फ्रॉग जो है पहले स्टोन पर ही लाए करेगा second condition जो उन्होंने दी है वो यह है कि first stone jump will be one कि first stone से जो jump वलगी वो one place की ही कर सकता है next is that कि हमारा आईयत stone पर अगर कोई है frog तो आईयत इस टोन पर फ्रॉग के पास जो है न क्या है थोड़ी सी चीजे बढ़ जाती लाइक वो उसके पास तीन condition बढ़ जाती है कि वह i plus one पर जा सकता है वह i कर सकता है और i minus one पर गर सकता है ठीक है तो यह तीन condition है और इन तीन condition को हमें जो है इंपोस करना पड़ेगा अपने कोड में कि इस तरीके से हमारा जो है कोड वर्क करें तो थोड़ा से ड्रायर करके समझते हैं जैसे अगर मैं क्या हूं कि वह जीरो वन थिरी फाइव 6 एट इतना माल लेका है ठीक है फ्रॉग हमारा न कोजिशन पर रहे तो सबसे पहले हमने क्या गरना पड़ेगा हमें वन थुझ जिशन से दिखना पड़ेगा क्या हो एक जम्प में skilled कि हमारा प्लेस हो सकता है तो हमने पर आंग SAP से बन जंप दी वंजम्प दी तो हमारा वन आया वन पर प्रीज़ दोगे फ्राउट अब ना ओ कि भई हमने प्रिवियस जंप दी ती तो अम यह कह सकता है कि वह तीन चीज़ बैठती है तीन चीज़े बैठती है जीरो वन और तू जैसे बने पताया था जितनी नंबर ओफ सकता है तो अगर मैं कैंट जीरो आगे प्लेच करांगे तो यह तो हमारा हो गए प्लेस करेंगा तो यह रहा होगा जाएगा तो हमारा थिरी हाजाएग तो यह हमारा जो है 3 पर प्लेज दो जाएगा with jumps of two now two jumps तो two jumps हुई तो हमारी तीन बात है तीन बात है क्योई two one और three ना हो कि हमने check करा क्या हम one डालते हैं तो क्या वो next पर जा पाएगा नहीं यहां two डालेंगे तो yes बिल्कुल तो initially two jumps लेकिन हम three के लिए चेक करेंगे अगर three डाला तो हम direct six पर जेंगे और यहां पर हमारी जो है three jumps हम लेकर six पर पहुँच सकते हैं इसके बाद हम क्या गए हमने फिफ्ट वाले के लिए चेक करा मतलब बारी बारी हमें ऐसे चेक करते लास तक जाना है और लास्ट पॉस्ते हैं पॉस्ते हैं यह हमें देखना तो दिखते आगे कैसे हम इसे करेंगे कोड़ा सा समझते हैं कि basically मैं क्या लेने वाला हूं हम क्या लेने वाले हैं आप चाहें तो वैक्टर ले सकते हैं लेकिन हम यहां पर क्या लेने वाले हैं हम यहां पर हैश मैप विध हैश शैट लेंगे क्योंकि हैस्ट को लेंगे सैट से क्या फायता हो जाता है सैट स का reduction हो जाता है कि हमें duplicacy पर में जाने की ज़रोत निपड़ेगी जैसे क्या होता है कि दो लोग same jumps दे रहा है तो उसके लिए सब्सक्राइब करेंगे तो सबसे पहले कोड़ पर चलता है और तो गाइस फ़र्स्त हम code करने चर्ट करते हैं तो code के लिए हम क्या करेंगे unordered map बने और unordered map में unordered set बना के int का हम अपना map को complete कर लेंगे then करें लिए रहान हमने माप बना लिया तो हमारी कॉंप्ठ कंडिशन क्ढीशन थी किidente Uhr हो तो जीरो प किए अगर इतल वूंच तो जीडों लाए तो शेल आ पंपयों таких तष्ट कीआ हिं दो urt सभी स्टोन्स के साइस पर जाएंगे तो सभी स्टोन्स के साइस पर जाने के बाद अब हम क्या गरेंगे अब में एक पोजीशन लेनी है कि वह कौन सी पोजीशन पर लाए गर रहा है तो इंट पोजीशन लेगे हमने स्टोन्स कि हमारी stones आई ही हमें positions बता रही है कि वो कहां पर लाए गर रहा है then हमने क्या गरा हमने check करा auto it.mq.position key अब जो ये position है इसकी it से मैं कितनी jump में जा सकता हूँ तो मैंने उसके लिए jump के लिए हम ने आरे पास एक loop है कि हम it-1 से लेखे it-1 कर सकता हूँ मैं अब it-1 से लेखे मैं क्या जा सकता हूँ मैं jump greater than equal to it plus 1 तक जा सकता हूँ it-1 it और it plus 1 यह हमारी तीन possible cases है जो हमने यहां पर done करें है तो इतना काम करने के बाद अब मैं क्या करूँगा अगर jump जो है वो या तो 0 हो जाए या negative नहीं हो तो हमारी किसी काम की नहीं है तो हमें क्या करना है उसे बड़े बाले पर ही jump क्या हमें jump को भी तो insert करवाना है न और बस यही काम करना था इतना काम हमारा हुआ अब return हम simply कर देंगे return क्या कर देंगे return हम कर देंगे MP और MP में क्या गरेंगे MP में stones stones.back की MP में stones.back मतलब हमारा last position अगर last position पे कोई jump नहीं आ रही और वो empty है तो हम कहेंगे कि यह हमारा तो run करते है guys और देखिए हमारा accept हो रहा है submit करके देखते हैं और इसी के साथ आज का हमारा daily lead code challenge अगर आपका भी complete हो गया तो जरूर मेंशेंड करें comment box में और वीडियो को like करना, share करना ना भूलें और इसी के साथ मैं आपसे बीदर लेता हूं और मिलते हैं बाद में